हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का POSTOFFICE coaching में। हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? हेलो, ओके, ठीक है। और आज हम जीके की क्लास लेने जा रहे हैं प्रैक्टिस बैच में। देखते हैं, तो आज तारीख है सोलह तारीख, सोलह माने की जीके, ठीक है। तो शुरू करते हैं, बस एक मिनट का समय दे दीजिए। ओके, चलिए, ये रहा पेन। ओके, तो पहला क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो क्विट इंडिया मूवमेंट है वो कब स्टार्ट हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन। तो बेसिकली फ्रीडम स्ट्रगल का जो पार्ट है आठ अगस्त उन्नीस सौ बतालीस को जो शुरू हुआ था, ठीक है। क्यों हुआ था? पहले तो ये नॉन वायलेंट मूवमेंट था। नॉन वायलेंट का मतलब इसमें कोई खून खराबा ऐसा कुछ नहीं हुआ था, ठीक है। दूसरा, इसको किसने शुरू किया था? इसको शुरू किया था All India Congress Committee Bombay, इन्होंने इसको शुरू किया था। उस समय वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, तो हमारे जो सैनिक हैं उनको बाहर भेजा जा रहा था। हमारे जो लीडर थे उनकी जो डिमांड थी, भाई भी हम आपकी हेल्प तभी करेंगे अगर हम आप हमें वर्ल्ड वार टू के बाद हमें अपना राज्य वापस देंगे, है ना। तो इन सभी चीज़ों को लेकर उसके इन बिटवीन ही ये जो मूवमेंट है शुरू हुआ था, ठीक है। और दूसरा है जो सॉल्ट सत्याग्रह है वो कब शुरू हुआ था? अगर आप देखो तो ज़्यादातर डेट्स ही पूछी जा रही है, है ना। सॉल्ट मतलब कि नमक, नमक का सत्याग्रह। देखिए क्या वैसे ऐसा नहीं कि आज नमक पे टैक्स नहीं लगता था, वो अलग बात है कि आज हमें चुभता नहीं है, हर चीज़ पे टैक्स लगता है आज भाई जीएसटी, आप कोई भी चीज़ बेच लो हर चीज़ पे टैक्स है, नहीं टैक्स है तो इनकम टैक्स है, है ना, टैक्स पे टैक्स तो होता ही है। तो सॉल्ट सत्याग्रह जो महात्मा गांधी जी ने स्टार्ट किया था वो स्टार्ट किया था उन्नीस सौ तीस में। अगर एग्जैक्ट डेट बताऊं तो बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में इसको स्टार्ट किया था, ठीक है। अभी कहाँ से कहाँ तक ये शुरू हुआ था? तो साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम से डांडी तक, डांडी एक जगह का नाम है, वहां तक हुआ था। वो आई थिंक ये छः छः अप्रैल वाले दिन महात्मा गांधी जी ने वहां से जाकर, वहां जाकर जो समुद्र का पानी है वहां से नमक बनाया था और इस आ, अपना जो आ, नमक का कानून था, जो उनका लॉ था अंग्रेजों का, उसको तोड़ा था, ठीक है।
तो इन डेट्स काफ़ी आती है। थर्ड है कि अनुशीलन समिति किन्होंने उसकी सम, जो स्थापना है वो की थी, ठीक है। उस समय बहुत सी ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस का सेटअप हुआ था जो कि अंग्रेजों के खिलाफ और जो हमारे फ्रीडम फाइटर है उनका साथ देने के लिए। तो इनका वैसे जो किया था फाउंडेड, वो दो लोगों ने मिलकर किया था। एक थे हमारे सतीश चंद्र बोस, सतीश चंद्र बोस, दूसरे थे जे वाले पी मित्रा जी, जे बैरिस्टर थे। आज की लैंग्वेज में बैरिस्टर को हम वकील बोल देते हैं, ठीक है। तो ये बैरिस्टर थे, इनका पूरा नाम था बैरिस्टर प्राणाथ मित्रा। क्या था? प्राणनाथ, ऐसा कुछ करके था, प्राणनाथ था या प्राणनाथ था, ऐसा ही कुछ था, अभी एग्जैक्ट याद नहीं है। प्रनाथ मित्रा करके इनका नाम था, ठीक है। और ये कोलकाता में, आज जहां पर कोलकाता है वहां पर इसका गठन हुआ था। ओके, नेक्स्ट है कि पेनिनस, ये माउंटेन्स है, पेनिनस यूरोप में है, एप्लेंशियस ये अमेरिका में है और अरावली ये इंडिया में है। अगर आपको पहले दो का नहीं भी पता तो भी आपको पता होगा कि अरावली सबसे पुराने पर्वत हैं, तो ये ओल्ड माउंटेन्स ही है। लेकिन इन दोनों से भी आप सीख लो, है ना, कि चाहे पेनिनस हो चाहे एप्लेंशियस हो, ये सभी क्या है, ओल्ड माउंटेन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच कि इंडिया में जो मेजर पोर्ट है, जो प्रमुख बंदरगाहें हैं वो कितनी है? वो तेरह है, ठीक है, तेरह ही मानी जा रही है। आप किसी भी जीके की बुक में देख लो तो तेरह ही हम भी इसको मानेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः कि अमजद अली खान वो कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो वो बजाते हैं सरोद। सरोद आपने देखा है, सरोद होता है जैसे क्लासिकल गिटार होता है ना, पुराने जमाने का गिटार, उसको सरोद बोलते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ सरोद, ये वाला, वो जो ईरान इराक में काफी ये, अरे भाई ये नेट लागड़ नंद जी काला, चलो जब तक लोड हो जा भाई, इतना समय किसके पास है। चलिए कोई बात नहीं, जब तक लोड हो रहा है। सो पुराना गिटार होता है, क्लासिकल गिटार होता है उसको, हाँ ये वाला आप देख सकते हैं, इसको सरोद बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्रॉफिट मोहम्मद का जन्म कब हुआ था? प्रॉफिट मोहम्मद जिनसे जो मुस्लिम रिलीजन है उनकी शुरुआत हुई थी, तो इनका जन्म हुआ था 570 एडी। 570 एडी मतलब कि जीसस क्राइस्ट, हम उसको ज़ीरो एडी मानते हैं, उसके 570 साल बाद इनका जो जन्म हुआ था, ठीक है। उसके बाद कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? हुआ था मक्का में। कहाँ पर? मक्का में। मक्का मदीना आपने सुना होगा ना, मक्का में हुआ था। और मक्का आज कहाँ पड़ता है? सऊदी अरेबिया में, ठीक है, तो तभी हज करने के लिए भी लोग मक्का ही जाते हैं। तो सऊदी अरेबिया में जो मुस्लिम रिलीजन है उसका ओरिजिन है, ठीक है। नेक्स्ट है जो कुचिपुड़ी है, कुचिपुड़ी डांस है, डांस का एक फॉर्म है, वो किस स्टेट से बिलोंग करता है? कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से बिलोंग करता है। लेकिन इससे रिलेटेड जैसे अगर कथकली आ गया आपको, तो कथकली यूपी से बिलोंग करता है। अगर आपको कथकली के अलावा आ गया, कथकली नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, कथक आ गया, सिर्फ कथक, कथक यूपी से बिलोंग करता है। कथकली आ गया तो कथकली केरला से बिलोंग करता है। वो कथकली आपने देखा होगा ना, वो चेहरे को हरे रंग का कर के ऐसे ऐसे वो आंखें हिलाते हैं, आंखों के इम्प्रेशन होता है उसमें बहुत सारा। मैं आपको दिखाता हूँ कथकली को, के ए टी एच, अरे भाई कथकली, कोई मतलब इंटरनेट को कोई इशू लग रहा है हमारे जहाँ पर, ये चल नहीं रहा है, देखते हैं चल पड़े तो। तो हाँ चलिए, कथकली मैंने आपको बता दिया, वैसे आप वैसे याद रख लेना कथक और कथकली, ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस जी ने एक बुक लिखी थी, अभी ये मैंने आपको ऑप्शन से ही क्वेश्चन बता दिया, जिसका नाम था द इंडियन स्ट्रगल। और इसमें बताया गया था कि कैसे ब्रिटिशर ने हमारे इंडिया पे कब्जा किया है, और जो ब्रिटिशर थे उन्होंने इस बुक को बैन कर दिया था। अरे बैन करेंगे भी क्यों नहीं, उस समय दंगे भड़कने बल्कि चांसेस हमेशा रहते ही थे ना उस समय, तो उन्होंने इस बुक को बैन कर दिया था। इंडिया में आयरन प्रोड्यूसिंग हाईएस्ट स्टेट कौन सी है जो सबसे ज़्यादा आयरन प्रोड्यूस करती है, वो है उड़ीसा। ये तो है पहले नंबर पर। दूसरे नंबर पर कौन सी है? दूसरे नंबर पर है छत्तीसगढ़। कौन सी है? छत्तीसगढ़। तीसरे नंबर पर कौन सी है? तीसरे नंबर पर है कौन सी थी? कर्नाटका, आई थिंक कर्नाटका ही होनी चाहिए। और चौथे नंबर पर थी झारखंड, हाँ चौथे नंबर पर झारखंड, ठीक है। ये चार स्टेट हैं। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह की जो इंदिरा गांधी कैनल है उनको पानी कहाँ से मिलता है? अगर तो आप नॉर्थ इंडिया से हैं तो आपको शायद पता होगा कि इंदिरा गांधी कैनल क्या है। मतलब कि जो पंजाब में पांच नदियां बहती है तो ऐसा माना जाता है कि पंजाब के पास तो बहुत पानी है, बहुत पानी है, है ना, ठीक है, है भी है, चलो ये तो ठीक है, ब्लेस्ड है हम। तो राजस्थान के पास पानी नहीं है, तो इंदिरा गांधी जी ने एक कैनल सिस्टम बनाया था, एक नहर का सिस्टम बनाया था कि पंजाब के पानी को राजस्थान में लेकर आएंगे और राजस्थान को हरा भरा हम बनाएंगे, ठीक है।
आई थिंक मिड वो 1970 के करीब इसका हुआ था जी शुरुआत। तो उस समय 1970 नहीं 2000 के करीब सॉरी है ना? तो अभी भी जहाँ पर वो नहर है ना, वहाँ पर हरियाली है। राजस्थान में ही वहाँ पर बहुत हरियाली है। इसका जो पानी आता है वो आता है सतलुज रिवर से, ठीक है? सतलुज रिवर के वहाँ पर एक जगह है, उसको बोलते हैं हरी के हरी के पत्तन, पंजाबी में पत्तन बोलते हैं, हरी के पत्तन। वहाँ पर पानी को रोका गया है, ठीक है? उसमें एक साइड जो पानी है इधर चला जाता है इंदिरा गांधी कैनल में, दूसरी जगह जो पानी है वो पाकिस्तान में चला जाता है, ठीक है? बहुत बहुत ज़्यादा पानी रोका गया है, मैं पर्सनली वहाँ पर इसको देख कर भी आया हूँ, ठीक है? नेक्स्ट है कि जो फोक पेंटिंग है मधुबनी, वो किस स्टेट से बिलोंग करती है, ठीक है? A state in the eastern India. अच्छा नहीं यार, ऐसा तो नहीं होना चाहिए जी, मुझे इस क्वेश्चन में डाउट है, ठीक है? जी क्वेश्चन अपने आप में मुझे वेग लगता है, इसको आप छोड़ दीजिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है? क्वेश्चन नंबर बारह आप छोड़ दीजिए। नेक्स्ट है कि जो योगा है, ठीक है, जो योगा है उनका प्रतिपादन किसने किया था, ठीक है? उनके प्रतिपादक कौन थे? तो पतंजलि थे। पतंजलि है क्या? पतंजलि एक ऋषि का नाम है, ठीक है, एक ऋषि का नाम है पतंजलि, ठीक है। उन्होंने योगा का शुरुआत की थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह कि Hindu law maker, great Hindu law maker कौन है? तो मनु को बोला जाता है, ठीक है। उन्होंने, मनु जी ने एक बुक लिखी थी, ठीक है, जिनको अंबेडकर जी ने जलाया भी था, ठीक है, क्योंकि उसमें उन्होंने आई थिंक पता नहीं क्या है, लेकिन हम सोसाइटी वाले क्या करते हैं कि अपने फ़ायदे के लिए चीज़ों का मिसयूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे हमारे रिलीजियन में भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लिखी हैं, लेकिन हम उसको फॉलो नहीं करेंगे, हम वही चीज़ फॉलो करेंगे जो हमारे मतलब की है। तो मनु ने वो लॉ लिखा, लेकिन सोसाइटी ने उसे अपने हिसाब से मुझे लगता है अडॉप्ट किया, जिससे उसमें बुराइयाँ पनप गई और कास्ट सिस्टम प्रीवेल हो गया, ठीक है। तो वो यही मनु है जिसको ग्रेट हिंदू लॉ मेकर बोला जाता है, ठीक है। शुरुआत में चीज़ें की, चीज़ों की इंटेंशन और होती है, लेकिन समय के साथ उसकी इंटेंशन लोग अपने फ़ायदे के लिए बदल ही देते हैं, ठीक है, जो लोगों का अपना एक नेचर है। सबसे ओल्डेस्ट इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? अरे भाई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट तो लिखना चाहिए था आपको, है ना। नीचे चार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दिए हैं, तो सबसे ओल्ड है वीणा। सरोद हमने देख लिया, वो पुराना गिटार सा है, ठीक है। फ्लूट भी आपको पता है, बांसुरी है ना, सितार भी आपको पता है, ठीक है। सितार, सितार अभी देखते हैं नेट चल पड़ा है, हाँ नेट चल पड़ा है। पहले तो मैं आपको ये दिखाता हूँ कथकली, है ना।
ये वाला, ऐसे ये वाला देखो, ऐसे आंखों, ये आ, ऐसे ऐसे आंखें हिलाते हैं, जब ये बड़ी खतरनाक आंखें हिलाते हैं। और कथक होता है जैसे वो आ, मुगलों के दरबार में डांस नहीं होता था कथक, है ना, ऐसा कुछ ऐसा, है ना, ये कथक है, ठीक है। पहला था कथकली, दोनों में देखो नाम सेम है लेकिन फर्क बहुत है। तीसरा था कुचिपुड़ी, जो हमने एपी का पढ़ा था वो था कुचिपुड़ी। अरे कहाँ पर है ये, है वो है कुचिपुड़ी, उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ देखने में कैसा है, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना, ये आपको थोड़ी इमेज आपको आपके पास होगी तभी आप इसको समझ पाएंगे। कुचिपुड़ी ऐसा डांस है, साउथ इंडियन डांस ही है, ठीक है, लेकिन कथकली से बहुत अलग है, ठीक है। ये जो ज़्यादातर डांस फॉर्म है ये शिव को जो है उनको संबोधित है, ठीक है। तो आज की जीके की क्लास में हम इतना ही रखेंगे, ठीक है। और अगर आप इस प्रैक्टिस बैच के पीडीएफ लेना चाहते हैं तो प्रैक्टिस बैच का जो बाई कर सकते हैं दो सौ निन्यानवे का, ठीक है, उसमें आपको 2025 में हम जितने भी MTS Postman की प्रैक्टिस क्लास लेंगे सभी के पीडीएफ आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप शुरू से MTS और Postman की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ये फुल फ्लेज बैच है MTS और Postman के लिए। आप फिर इनको बाय करना अगर शुरू से तैयारी करनी है। अगर सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, आपको लगता है कि तैयारी हो चुकी है, तो आप प्रैक्टिस को बाय करना। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा फिर भी आप इसको ही बाय करना क्योंकि इसमें प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी, ठीक है। अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।